इस बात की गैरंटी थी, अगर आप काशी आते हैं, तो आपको मुक्ती मिल जाएगी, जिसे आप भहरवी यातना कहते हैं, उसे उन्होंने ही शुरू किया था। आखरी 40 सेकंड में, कई जन्मों के एकत्रित कर्म, तेज गती से नजर आते हैं। काल भहरव का मतलब है, वो जो काले हैं, ये उनका एक आयाम है, इसे कई तरीकों से देखा गया है, ये शिव का एक भयंकर रूप है, जब वो विनाश करने लगे, किसी चीज का विनाश नहीं, समय का विनाश. देखिए, सभी बहुत एक चीजों की एक समय सीमा होती है, है ना? अगर मैं आपके समय का नाश कर दूँ, तो सब खत्म. तो काल भेरफ का मतलब यही है, क्यूंकि ज्यादातर लोग जीवन अच्छे से जीने का फैसला नहीं करते हैं, उनकी एक इच्छा होती है, कम से कम उनकी मृत्यू शांदार तरीके से हो. यही च्छोटी सी इच्छा लाखों लोगों को काशी खींचलाती है, मरने के लिए. तो जीवन के अंतिम चरण में लोग आए, क्यूंकि वो शांदार तरीके से नहीं जीपाए, उनका सपना था कि वो कम से कम शांदार तरीके से मरे. शांदार तरीके से मरने का मतलब है, कि मृत्यू से ना सिर्फ शरीर का त्याग हो, बलकि मृत्यू से परम मुक्ती तक पहुँच बाएं. इस बात की गैरेंटी थी, कि अगर आप काशी आते हैं, तो आपको मुक्ती मिल जाएगी. भले ही पूरी जिन्दगी, आप बेहत बुरे इंसान क्यूं न रहे हों. तो तमाम बेकार लोगों ने वहाँ आना शुरू कर दिया, क्यूंकि उन्होंने बुरे तरीके से जीवन जिया था, और वो शांदार तरीके से मरना चाहते थे. इससे बेकार लोगों की संख्या बढ़ने लगी. फिर शिव बोले, ये जगा खराब होती जा रही है. इतने बेकार लोगों के कारण, वो जगा खुद भी खराब बन गई. इसलिए वो बोले, इसे कंट्रोल करना ज़रूरी है. जिसे आज भेरवी यातना कहते हैं, उसे उन्होंने ही शुरू किया था. आपको पता है यातना का क्या मतलब है? यातना का अर्थ है भयंकर पीड़ा. ऐसा आपके साथ नर्क में होता है. पर वो इसे आपके साथ यहीं कर देंगे. जीवन के आखरी 40 सेकंड में, अगर व्यक्ति जेतन है या वो किसी प्रतिष्टित जगा में है, तो हर इंसान के साथ स्पश्च रूप से ऐसा होगा. चाहे मृत्यू का कारण कुछ भी हो, चाहे मृत्यू अधिक उम्र के कारण हो या वीमारी, आखरी 40 सेकंड में, कई जन्मों के एक अत्रित कर्म तेज गती से नजर आते हैं. उस पल, इन 40 सेकंड में ही, अगर आपने अज्यानता का जीवन जिया है, अगर आपने अचेतना का जीवन, अचेतना के कई जीवन जिये हैं, इन 40 सेकंड में, अगर आप थोड़ी जागरुकता बनाए रखें, तो वो कहते हैं, कि आप कई जन्मों के एकत्रित कर्म से मुक मूल्य रूप से अध्यात्मिक्ता का मतलब आपके जीवन को तेज गती से भगाना है। पल हो सकते हैं मगर कश्ट पहयंकर होता है क्यूंकि चीजें आपके अंदर तेज गती से घटित होती है। जब आपको इसकी आदत हो जाएगी तो और यातना नहीं होगी। वो बस जलता रहेगा। दरसल आप तेज गती से चक्कर काट रहें। तो यही एक प्रतिष्टित स्थान का मकसद है। काशी महत्वपूर्ण हैं क्यूंकि जिस तरह से उसे बनाया गया। उसकी कला, उसकी सुन्दर्ता। उन दिनों कहते हैं कि धर्ति पर कोई दूसरा शहर इतना सुन्दर नहीं था। ये सब चीजें मिलकर वो एक बड़ा आकर्शन बन गया। उन्होंने लोगों का ध्यान खीचने के लिए वो वातावरन तयार किया। तो काशी सिर्फ सुख और सुन्दर्ता नहीं है। वो ऐसी जगा है जहां लोग दुख के सबसे तीवर रूप को जहलते हैं क्योंकि वो जीवन को बहुत तेज गती से भगातेते हैं। कई जन्मों की चीजें एक ही पल में जल जाती हैं। क्या जातार को एक एक वो जतिती हैं।